तो एक बार फिर आपका स्वागत है KAAVYA CLASSES के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज हम बात करेंगे SOFTWARE के बारे में। जो कंप्यूटर में SOFTWARE होता है वो कितने प्रकार के होते हैं और कौन सा SOFTWARE किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा काम में लिया जाता है। और जैसा कि आप सबको पता है, मैं प्रेम आपका स्वागत करता हूं। तो कंप्यूटर के अंदर SOFTWARE, सबसे पहले आपको प्रकार पता होना चाहिए कि कौन सा SOFTWARE किस प्रकार में आता है। आपने नाम सुना होगा systemsoftware. systemsoftware का क्या मतलब है? कंप्यूटर जब रेडी किया जाता है, कंप्यूटर जब तैयार किया जाता है तो उसमें हार्डवेयर और साथ में SOFTWARE किया जाता है। तो हार्डवेयर आप सब समझते हो, जिसको हाथ लगा के छू के आप महसूस कर सकते हो वो हार्डवेयर होता है। लेकिन उस हार्डवेयर को चलाने के लिए सबसे अहम इकाई जिसको आप बोलते हो systemsoftware. और आपने नाम सुना होगा जैसे विंडो है, विंडो 8 है, 8.1 है, विंडो 10 है, 11 है, 10 प्रो है, 11 प्रो है, 7 है, एक्सपी है, विस्टा है, विंडो 98 है, विंडो 2000 है। ये सारे के सारे किस में जाते हैं? systemsoftware के अंतर्गत जाते हैं। systemsoftware के प्रकार देख लेते हैं। एक नंबर है ऑपरेटिंग, जो हम विंडो की बात कर रहे थे अभी, कोई भी विंडो हो, लिनक्स है, यूनिक्स है, ये सारे के सारे ऑपरेटिंग में जाते हैं। यानी कंप्यूटर को चलाने का जो काम करता है वो SOFTWARE ऑपरेटिंग के अंदर जाएगा, जिसको आप ओएस भी बोलते हो, ऑपरेटिंग सिस्टम। उसके बाद में प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, यानी जो प्रोग्राम लिखे जाते हैं वो किस लैंग्वेज में लिखे जा रहे हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको कंप्यूटर के जो प्रोग्राम आप चलाते हो वो किस लैंग्वेज में लिखे जा रहे हैं। प्रोग्रामिंग जो लैंग्वेज होती है उनको क्या बोला जाता है? systemsoftware बोला जाता है। क्या बोला जाता है? systemsoftware बोला जाता है। उसके बाद में आता है भाषा अनुवादक। आपके पास कौन सी भाषा है, किस प्रोग्राम को आपने किस भाषा में लिखा है, उस भाषा को दूसरे प्रोग्राम की भाषा में अगर कन्वर्ट करना है तो उसके लिए भाषा अनुवादक जो SOFTWARE होते हैं उनकी जरूरत होती है। तो वो जो भाषा अनुवादक SOFTWARE होते हैं वो भी किस में जाते हैं? systemsoftware के अंतर्गत जाते हैं। उसके बाद में आते हैं डिवाइस ड्राइवर। क्या आता है? Device driver. डिवाइस आप सब जानते हो, जो उपकरण होते हैं उनको डिवाइस ड्राइवर, ये डिवाइस बोला जाता है। अब जो उपकरण, जैसे मान लीजिए आपके पास प्रिंटर है, बारकोड ये जो मशीन आती है वो है, या फिर फिंगरप्रिंट वाली मशीन आती है, ये सारी की सारी चीज़ अगर आपको आपके कंप्यूटर में जोड़नी है तो उसमें आपको करना पड़ता है डिवाइस ड्राइवर। क्या करना पड़ता है? Device driver. और इस डिवाइस ड्राइवर को हम किस में रख रहे हैं? systemsoftware में रख रहे हैं। किस में रख रहे हैं? systemsoftware में। तो जैसा कि हमने यहाँ देखा कि systemsoftware वो है जो कंप्यूटर को कहाँ ना कहीं ना कहीं पर कंप्यूटर को ऑपरेट करने की कोशिश कर रहा है। ऑपरेटिंग ओएस है जो विंडो है कंप्यूटर को ऑपरेट कर रहा है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो दूसरी लैंग्वेज है उनको दूसरे लैंग्वेज में बदल के दे रहा है। भाषा अनुवादक भी दूसरे प्रोग्राम में की जो लैंग्वेज है उनको बदल के दे रहा है। डिवाइस ड्राइवर कंप्यूटर के अंदर कोई भी डिवाइस अगर यूज करे हो तो डिवाइस ड्राइवर के थ्रू हो रहा है, यानी ओएस को मुख्य रूप से चलाने का काम कौन सा कर रहा है? Software, systemsoftware करना है, कर रहा है। उसके बाद में सेकंड प्रकार आता है apllicationsoftware. Apllicationsoftware वे होते हैं जो यूजर अपनी जरूरत के लिए उन प्रोग्राम को अपने कंप्यूटर में रखता है सामान्य प्रयोग के लिए। जैसे अभी मैं ब्लैक बोर्ड यूज कर रहा हूँ, ये व्हाइट बोर्ड, तो इसके अंदर कोई प्रोग्राम चल रहा है तभी मैं यहाँ पे क्या लिख पा रहा हूँ, आपको दिखाई दे रहा है। उसके अलावा बहुत सारे software आते हैं जो एप्लीकेशन के अंतर्गत आएंगे। जैसे मान लीजिए आपको एम एस ऑफिस है, एम एस ऑफिस के अंदर अगर आप कोई भी काम कर रहे हो तो एम एस वर्ड में, पावर पॉइंट में, एक्सेल में, एक्सेस में, आउटलुक में, कोई भी प्रोग्राम में अगर काम कर रहे हो वो apllicationsoftware के अंतर्गत जाता है। और ध्यान रखना, कंप्यूटर के अंदर apllicationsoftware कंप्यूटर को रेडी करने के बाद इंस्टॉल किए जाते हैं। कंप्यूटर में सबसे अहम इकाई systemsoftware होता है। अगर कंप्यूटर में systemsoftware है तभी apllicationsoftware चलेगा। अगर apllicationsoftware आपके पास नहीं है तो कंप्यूटर चल सकता है, लेकिन आप उसमें क्या नहीं कर सकते हो, सामान्य कार्य नहीं कर सकते हो। कार्य करने के लिए आपके पास कंप्यूटर में अलग से software इंस्टॉल करने होते हैं, जैसे एम एस ऑफिस है, अडोब रीडर है, फोटोशॉप है, कोई भी मीडिया प्लेयर हो सकता है, कोई भी ब्राउजर हो सकता है। सारे के सारे किस में जाएंगे? apllicationsoftware में जाएंगे। किस में जाएंगे? apllicationsoftware में। उसके बाद में चर्चा करते हैं यूटिलिटी software के बारे में। यूटिलिटी software कौन से होते हैं? जो कंप्यूटर को सुरक्षा प्रदान करते हैं। क्या करते हैं? कंप्यूटर को सुरक्षा प्रदान करते हैं। जैसा कि आप सबको पता है, कंप्यूटर में सुरक्षा प्रदान करने के लिए आपके पास एंटीवायरस होना चाहिए बढ़िया सा। एंटीवायरस से आप क्या कर सकते हो, आपके कंप्यूटर में कोई भी प्रोग्राम है उस प्रोग्राम को सेफ रख सकते हो, आपके पास जो फाइलें हैं उनको सेफ रख सकते हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि हमारे कंप्यूटर पर कोई अटैक करा है, यानी कोई फाइलें चुराने की कोशिश कर रहा है, तो आप एंटीवायरस से उसको बचा सकते हो। उसके अलावा फायरवॉल जो कंप्यूटर के साथ आता है, फायरवॉल भी एक यूटिलिटी software है, वो भी कंप्यूटर की रक्षा करता है। अगर मान लीजिए आपके कंप्यूटर में कोई रिस्क वाली फाइल आ रही है तो फायरवॉल पहले ही सचेत कर देता है कि ये फाइल आ रही है और कंप्यूटर के लिए रिस्क हो सकता है। तो फायरवॉल किस में जाएगा? यूटिलिटी software के अंतर्गत जाएगा। एक आता है डिस्क मैनेजमेंट, जिसका मतलब ये होता है कि आपके कंप्यूटर की जो डिस्क है यानी मेमोरी है उसको कैसे मैनेजमेंट करना है, उसका कौन सा पार्ट है जिसमें आपको मतलब बहुत सारी फाइलें हैं जो आपके कंप्यूटर के लिए ज़रूरी नहीं है, फिर भी वो आपने कंप्यूटर में रख रखी है, उसको हटाने के लिए यानी एक बार के लिए वो क्या करेगा, आपकी डिस्क को स्पेस बना के दे देता है डिस्क मैनेजमेंट software. तो कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और वीडियो को लाइक शेयर और जो हमारे चैनल पे आज नए आए हैं वो चैनल को SUBSCRIBE कर लेना। कंप्यूटर से संबंधित बहुत सारे वीडियो हैं जो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। जो मैंने वीडियो ये बताया है उसको आप दो तीन बार देखोगे तो आपके समझ में आ जाएगा कौन सा SOFTWARE किस काम आता है। अगर एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन आपको मिलता है तो आप आसानी से कर सकते हो, बस आपको पता होना चाहिए कौन सा SOFTWARE किस काम आता है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।